नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Lifeaterian Mishraji चैनल पे। तो आज एक नया वीडियो है, जो वीडियो को दूसरी बार रिकॉर्ड किया जा रहा है, क्योंकि पहली बार जो रिकॉर्ड किए थे वो ऑलरेडी उसके दो मिनट के बाद का वीडियो, सॉरी दो मिनट के बाद का ऑडियो काम नहीं कर रहा था, उस, उसमें कुछ ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ था, कुछ प्रॉब्लम थी, तो फिर से रिकॉर्ड हो रहा है। और टॉपिक जैसा कि आपने थंबनेल पे देख लिया है कि market क्यों गिर रहा है और कहाँ तक गिरेगा, ये है टॉपिक। अब वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए इस चैनल को, थोड़ा ग्रो होने दीजिए, लोग सीखेंगे तो उनके लिए अच्छा है। तो अब टॉपिक पे चलते हैं, चलिए ठीक है। अब पहला चीज़ ये है कि हमको ये जानना है कि market इतने दिनों से जो चढ़ रहा था, ऑलमोस्ट मान लो अप्रैल तक जो गिरा था, मार्च अप्रैल तक जो गिरा था, उसके बाद से जो market ऊपर गया है वो जाता ही गया, जाता ही गया, जाता ही गया, वापस नहीं आया। दो तीन बार प्रेडिक्शंस सबने की, हमने भी की कि market वापस गिरेगा, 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 लेकिन रुका ही नहीं। एटलीस्ट निफ्टी तो पता नहीं कहाँ निकल गया, अराउंड साढ़े सात हज़ार के आसपास से गया था, हाँ साढ़े सात हज़ार के आसपास से गया था और पहुंच गया वो अट्ठारह सौ, साढ़े अट्ठारह सौ के आसपास, सॉरी साढ़े साढ़े अट्ठारह हज़ार के आसपास। सो पॉइंट ये है कि कितना जा चुका है और अब क्या हो सकता है, ठीक है। क्योंकि अब देख, अब अगर मैंने पिछले हफ्ते का मैं वीडियो आपको दिखा पाता तो अच्छा होता। पिछले हफ्ते के वीडियो में अगर, अगर मेरे पास अभी वो क्लिप बची होगी तो दिखा दूंगा और करके कि मैं क्या कहना चाहता था। उसमें मैंने सिंपल यही बताना चाहता था कि market कहाँ तक जाएगा और अभी का क्या प्रेडिक्शन है। तो उस वीक में जो प्रेडिक्शन था उस वीक में वो प्रेडिक्शन सही बैठा। अब इस वीक का जो स्टार्ट हुआ है वो भी उसी हिसाब से जा रहा है। तो अब हम फिर और एक बार प्रेडिक्ट करते हैं कि क्या हो सकता है, एक बार अपनी एनालिसिस लगाते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या होगा, ठीक है। और मल्टीपल चीज़ें देखेंगे, ठीक है। पहली बात हम ये देखते हैं कि market इतना ऊपर गया क्यों था, ठीक है। ये हिस्ट्री में पहली बार हुआ है जो market इतना ऊपर गया है, ठीक है। चार्ट्स पे जाएंगे, लेकिन पहले नॉर्मल मास साइकोलॉजी समझ लेते हैं, ग्रुप साइकोलॉजी, हर्ड साइकोलॉजी समझ लेते हैं, जो इतना market ऊपर क्यों गया, ठीक है। पहली चीज़, लोगों के पास पैसे तो थे, ठीक है, मतलब जो कॉर्पोरेट में काम करते थे उनके पास पैसे थे, लेकिन उन, उनको इन चीज़ों की अवेयरनेस नहीं थी, ठीक है, stock market की अवेयरनेस नहीं थी। पहली चीज़ जो लोगों ने समझा उस टाइम पे वो था हर्षद मेहता का जो सीरीज़ आया, तो बहुत लोगों, बहुत लोगों को ये पता चला कि ये अच्छा, अच्छा ये हो रहा है, ये हो रहा है। और सेकेंड चीज़, उस टाइम पे यूट्यूब में भी अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा लोगों को, बहुत ज़्यादा जो ट्रेडर्स थे उनको एक बूम मिला है, सडन सडन स्पाइक मिला है। जो भी चालीस हज़ार तीस हज़ार फॉलोअर्स पे थे, आज के डेट में वो छः लाख सात लाख फॉलोअर्स के मतलब सब्सक्राइबर के पास हैं। मतलब उतना ज़्यादा बूम मिला है, सडन बूम। रीज़न ये था कि जब आप अपने प्रॉफिट्स लॉस डालते हो और उस टाइम पे लॉसेस और प्रॉफिट्स बहुत बड़े हो रहे थे, तो अगर एक दिन में एक सर्किट लग जाता है market में, मान लो निफ्टी में सर्किट लग गया तो around ten thousand sorry thousand points, ten thousand का तो थाउजेंड पॉइंट्स, टेन परसेंट, और थाउजेंड पॉइंट्स निफ्टी गिरता है, मतलब ऑप्शंस और फ्यूचर्स में अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता था। और उस टाइम पे तो मार्जिन मार्जिन अच्छा खासा अवेलेबल था, तो लोग अराउंड पंद्रह हज़ार क्वान्टिटी, पंद्रह मतलब हाँ पंद्रह हज़ार क्वान्टिटी, दो बीस हज़ार क्वान्टिटी ले लेते थे और अच्छा खासा ट्रेडिंग करते थे। तो उस टाइम पे वो वो भी एक बूम आया, तो लोगों को पता चला अच्छा ट्रेडिंग भी होता है, इन्वेस्टमेंट, ऐसे ऐसे पैसे मतलब market में पैसे बहुत ईजीली बनते हैं, ये लोगों को पता चला, ठीक है। अब पहला वाला कॉन्सेप्ट क्या था, लोगों के पास पैसे थे, ठीक है। तो पैसे जब थे और लोगों को अगर आप देखोगे तो पिछले साल से अगर मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी वन की बात कर रहा हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी में तो ठीक है इतना इतना नहीं था, ट्वेंटी ट्वेंटी एंड से ट्वेंटी ट्वेंटी वन अभी आते ख़त्म होते होते देखो जी आपको सैलरी हाइक कितनी मिली है, मतलब मतलब बहुत लोगों ने स्विच किया है जॉब्स, आईटी की बात कर रहा हूँ, क्योंकि ज़्यादा पैसा आता है ये यहीं से आ रहा है, ठीक है। तो लोगों ने जब स्विच किया है ज़्यादातर जॉब्स तो उनको अच्छी खासी सैलरी हाइक मिली और आज बाहर की स्पेंडिंग है नहीं। आप देखो पैसे, आप इनकम आपकी बढ़ गई, ठीक है, इनकम बढ़ी है, और इस तरफ आप देख रहे हो कि आपका एक्सपेंस घट गया क्योंकि आप मूवीज़ नहीं जा रहे हो, ट्रैवल नहीं कर रहे हो, ठीक है, बाहर खाना खाने नहीं जा रहे हो, हाँ मतलब ऑर्डर कर ले रहे हो लेकिन बाहर खाना खाने नहीं जा रहे हो, ठीक है। और बहुत सारे जो बाहर के एक्सपेंस जैसे खेल कूद में जाते थे, कहीं पब में चले गए, ये ये बहुत सारी चीज़ें आपकी बच गई, ठीक है। जो ये पैसे बचे वो कहाँ जाएगा, लोग किसी तरह तो यूज़ करेंगे। हाँ बहुत लोग घूमने चले गए थे बाद में, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने क्या किया कि अच्छा ये एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखा कि ओके पैसे आ रहे हैं, I have seen this series, मैंने ये सीरीज़ देखी है, मैंने ये देखा है, और किसी ने बोल दिया कि ये ऊपर जाएगा, और किसी ने बोल दिया कि market अब नीचे आ चुका है, अब इधर से ऊपर जाएगा, तो लोगों ने क्या किया कि ठीक है डालना शुरू किया, डालना शुरू किया। और हुआ क्या उस टाइम पे, आप देखो कोई भी स्टॉक एक पर इंटू वन नहीं हुआ है, into two times three times हो चुका है, ठीक है। तो वो थ्री टाइम्स जब ऊपर जा चुका है उतना ऊपर, तो लोगों को पहले मतलब एटलीस्ट वन तक तो लोग खींच के लेके आए, अच्छे खासे पैसे वाले लोग खींच के लेके आए। लेकिन उसके बाद जो गया ना, ये मेरे हिसाब से हाँ हाई हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं, लेकिन ये छोटे छोटे जो इन्वेस्टर्स हैं अच्छा खासा इन्होंने पैसा लगाया, क्योंकि मेरे सर्कल में मैं जितने लोगों को जानता था वो सारे लोग अब इन्वेस्टमेंट में आ चुके हैं, ठीक है। तो आप सोचो जिस बंदे के पास एक एक लाख रुपए थे वो इन्वेस्ट नहीं करता था, और ऐसे लाखों लोग आ जाएं इन्वेस्टमेंट के लिए तो कितना ज़्यादा market बूम करे। और यही हुआ यहाँ पे, सडनली market बहुत ज़्यादा बूम किया, ठीक है। ये पहला रीज़न था, ठीक है, ये मतलब दो कॉम्बिनेशन ऑफ रीज़न थे। और एक जो बहुत ज़्यादा सोचने वाली बात थी, क्योंकि लोगों को जैसे मैंने बोला पैसे बचे हुए थे। अब ये सब के बाद क्या हुआ, लोगों के पास, लोगों को आइडिया नहीं था। अब बहुत ज़्यादा लोग लिटरेट नहीं है stock market के ऊपर, वो क्या कर रहे हैं, कोई भी बोल दे रहा है उसके ऊपर बाय कर रहे हैं और हो जा रहा है, ठीक है। अब वो हो रहा था, अब उसके उसका फ्लिप साइड देखो, अब नीचे क्यों आ रहा है, ठीक है, अब आ, नीचे क्यों आ रहा है और क्या वो जो ऊपर गया वो सही था, ठीक है।
अ, अभी चार्ट्स पे जाने से पहले की बात कर रहा हूँ मैं। अब एक चीज़ ये देख लो कि आ, हमारे इकोनॉमिक चीज़ें अच्छी खासी अच्छी नहीं है। अब आप ये जानो कि जो भी पहले चल रहा था, आप आप अगर कोई बिजनेस कर रहा है या आसपास के बिजनेसेस आप देख रहे हो तो आपको पता होगा कि कितने ज़्यादा चीज़ें इम्पैक्ट हुई हैं। अभी तक वो नॉर्मल पे आई नहीं है। ऐसा नहीं कि हर चीज़ डबल रन, रन करने लगी है, लेकिन मार्केट ऑलरेडी डबल से ज़्यादा हो चुका है, ठीक है। हाँ ठीक है। अब उसके बाद भी एक चीज़ एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो देखना है आपको, समझना है कि इतना सब ऊपर जाने के बाद भी कोविड गया नहीं है, डबल वैक्सीनेशन के बाद भी लो, लोगों को अभी भी हो रहा है, ठीक है। और थर्ड वेव का खतरा इंडिया में एटलीस्ट, बाहर ऑलरेडी लॉकडाउन के प्रोटेस्ट चल रहे हैं, तो बहुत सारा चीज़ें ग्लोबल सिनेरियो में भी अच्छी नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ चार्ट्स पे देखते हैं, ठीक है। अब चार्ट्स पे अगर मैं देखूँ, ये वीकली चार्ट मैंने लगाया, पिछली बार भी लगाया था, अब इसके पहले इसके बाद मंथली पे जाएंगे, ठीक है। वीकली चार्ट भी अगर आप देख लो तो इतना ज़्यादा रेड जो आप देख रहे हो, इतना ज़्यादा रेड पहली बार हुआ है आफ्टर ये फॉल, ये जो बड़ा फॉल हुआ था हमारा, कहाँ गया यार वो फॉल, फॉल ही नहीं दिख रहा, हाँ ये पिछले साल वाला फॉल, ठीक है। ये तो मतलब पूरा ऐसे ही गिरा था जो गिरा था, देख रहे हो, जो मैंने बोला साढ़े सात हज़ार पॉइंट्स। उसके बाद से देखो पहली बार है जो इतना ज़्यादा रेड दिख रहा है, even on day basis, red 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 red, ठीक है। और ये कंसिस्टेंटली अपना लो जब ब्रेक कर रहा है, नीचे आते जा रहा है, नीचे आते जा रहा है। और ये यहाँ पे भी बहुत अच्छी जोन पे है गिरने के लिए, माइंडेड बहुत बहुत अच्छी जोन पे है, ठीक है। अब वीकली पे आ जाओ, ठीक है। फाइनेंशियल्स आपने समझ लिया है कि मार्केट उतना चला नहीं है। मैं फिर बाकी स्टॉक्स भी दिखाऊंगा आपको दो तीन समझाने के लिए, उसके बाद समझेंगे कि निफ्टी बैंक निफ्टी कहाँ जाएगा, और स्टॉक्स के ऊपर आप समझ लो कि इन्वेस्टमेंट का क्या करना है, ठीक है, और मार्केट कहाँ तक गिर सकता है। अब वीकली टाइम टाइम फ्रेम पर अगर आप देखो तो यहाँ भी ऑलमोस्ट सेम सीन है। ये जो लो ब्रेक करता था ना, आप देखो स्विंग लो ब्रेक नहीं करता था, जा रहा है जा रहा है जा रहा है, ये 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 स्विंग लो था इसका, ठीक है, यहाँ आ गया, फिर ऊपर गया गया, फिर ये यहाँ आ गया, फिर कंसोलिडेट करके यहाँ आ गया। एंड सिमिलर पैटर्न था हर जगह जहाँ से ये गिरा था, ठीक है, ये सिमिलर पैटर्न था। अरे हाँ, ये ये एक अच्छा एक सिमिलर पैटर्न था। अब यहाँ से मान लो ये गया, ये यहाँ पे लो ब्रेक नहीं किया, ऊपर गया लो ब्रेक नहीं किया, ऊपर गया लो ब्रेक नहीं किया, कहीं भी वीकली बेसिस पे आप देख लो लो ब्रेक किया ही नहीं है। ये फर्स्ट टाइम होगा कि एक एक ये एक स्विंग है, ठीक है, और उसका एक लो ब्रेक हो सकता है वीकली बेसिस पे। और और ये एक तरह का स्विंग मान सकते थे, लेकिन यहाँ पे और एक पैटर्न बन जाता है जो कि मैं, अगर आप ध्यान से देखो तो ये डबल टॉप बन सकता है, ठीक है। डबल टॉप अगर आपको आपको पता है तो ये एक पैटर्न है जो यहाँ से रिवर्सल का साइन आता है, और वो भी कहाँ से, अट्ठारह हज़ार से ही आया वापस, तो that is good sign for negative market, ठीक है। अब अब इसके बाद एक, एक और चीज़ देख लो, यहाँ पे पहली बार ये लो कंटिन्यूस दो कैंडल अपने लो ब्रेक करते हुए क्लोज कर रहे हैं। आप पुराना कोई भी एनालिसिस देख लो, मतलब ये वीकली बेसिस वाले आ, पहली बार ऐसा लो ब्रेक कर रहे हैं, ये बड़ा बड़ा लो ब्रेक किया, ये बड़ा लो ब्रेक किया, ये भी बड़ा लो ब्रेक किया, ये पहली बार ऐसा हो रहा है। और इतने कंसिस्टेंट बेसिस पे और इतना बड़ा फॉल ये पहली बार इतने इतने टाइम पे हो रहा है, ठीक है। ये एक, ये एक हुआ था, लेकिन कंसिस्टेंट बेसिस पे ये पहली बार हो रहा है। तो ये एक साइन है for a negative market. Reason again आप, आपको बताया मैंने कि बहुत सारे चीज़ें अफेक्ट कर रही हैं अपने, बहुत सारे आप ये देख लो, हाँ, बहुत ज़्यादा साइक्लोन्स आ रहे हैं, बारिश बहुत बहुत ख़राब वाली आ रही है, इसका मतलब एग्रीकल्चर जो प्रोडक्ट्स आने वाले थे वो बहुत ज़्यादा महंगे हो जाएंगे, वो ख़राब हो चुके हैं जो भी थे। मतलब आप देख लो आंध्र प्रदेश के, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका, तो इधर के जो भी क्रॉप्स हैं वो पूरे ऑलमोस्ट बर्बाद हो चुके हैं, तो वो, वो ऑटोमेटिकली प्राइस जाएंगे, तो प्राइस जाएंगे तो लोगों का कंजम्पशन प्राइस बढ़ेगा, कंजम्पशन प्राइस बढ़ेगा तो लोग इन्वेस्ट कम करेंगे, तो ऑल ओवर केओस है अभी, ठीक है। तो ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है देखना आपको। अब ये देख लो कि अच्छा वीकली बेसिस पे क्या हुआ है, एक डबल, डबल टॉप बना के नीचे आ रहा है market, और पहली बार ये अपना एक ऐसा स्विंग वाला लो तोड़ रहा है, ठीक है। यहाँ पे भी ऐसा बोल सकते थे कि ऐसा हुआ था, लेकिन आप देख रहे हो कंसोलिडेट करके चला गया था, और यहाँ पे ऐसा लग नहीं रहा क्योंकि अगर ये एक बार ये यहाँ आ गया ना, फिफ्टी सिक्सटीन थाउजेंड के नीचे आ गया, तो ये बहुत जल्दी से ये, ये तोड़ सकता है, ठीक है। अब देखते हैं मंथली बेसिस पे क्या हो रहा है और क्यों मैं इतना ज़्यादा नेगेटिव साइड पे हूँ अभी market के। अगर आप देखो ये एक फॉल था, उसके बाद एक रेड, उसके बाद से अगर देखो पहली पूरा ऊपर गया है। और हमेशा मैं कहता हूँ market एक लाइन में ऊपर जा नहीं सकता, कोई भी चीज़ ऊपर नहीं जाती, ऐसे ऑलमोस्ट नीचे एक बार आना ही आना है। और पुराने अगर आप ये देख लो, हाँ ये मैंने मेरे हिसाब से मैं पिछले वीडियो बना रहा था तब का है, तो पिछले जब जब का भी आप एनालिसिस निकाल के देख लो, market जब भी एक ड्रास्टिक फॉल दिया है ना, तो एक बहुत टाइम तक रहा है उस, उस रेंज में। अब यहाँ पे देखो एक फॉल आया था अराउंड सोलह सोलह सौ market था, फिर आठ सौ हुआ था, मतलब फिफ्टी परसेंट डाउन हो गया था, लेकिन उसके बाद ऑलमोस्ट एक ईयर था एक जगह पे वो, एक ईयर, उसके बाद कंसोलिडेट करके फिर हाई के पास आया, फिर कंसोलिडेट किया, फिर गया, ठीक है। सिमिलरली यहाँ देख लो 2008 वाला जो फॉल था, नीचे आया ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट ज़्यादा ही आ गया था नीचे उस टाइम पे, ठीक है। और फिर यहाँ पे आया, कंसोलिडेट किया, ब्रेक नहीं किया एक बार में, कंसोलिडेट किया फिर कुछ टाइम तक, उसके बाद ऑलमोस्ट एक दो साल बाद ब्रेक करके फिर ऊपर गया। सिमिलर पैटर्न हर जगह, ठीक है। लेकिन ये पहली बार हुआ है यहाँ कंसोलिडेट किया ही नहीं है, सीधा ऊपर चला गया। रीज़न जो मैंने बोला कि लोगों के पास पैसे थे और आते गए आते गए आते गए, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्ट थे लोग, ये ऐसा हो गया, ठीक है। अब ये देखो इसके बाद ये पहली बार मंथली बेसिस पे, ठीक है, मंथली बेसिस पे ये इतना बड़ा नेगेटिव वीक बना है, ये देख रहे हो आप, इसको इन्वर्टेड हैमर भी आप बोल सकते हो, तो इन्वर्टेड हैमर इज नेगेटिव, ठीक है। उसके बाद उसको सपोर्ट करने के लिए एक बहुत बड़ा रेड कैंडल बना है। तो अगर मैं इसको कहूँ, हमारे एक मित्र हैं कार्तिक साहब, वो इसको शूटिंग शूटिंग स्टार कुछ बोलते हैं, मेरे को नाम याद नहीं है, ठीक है, मॉर्निंग स्टार या इवनिंग स्टार ऐसा कुछ बोलते हैं। Kartik, comment down below if if I am right right और if I am wrong, ठीक है। और ये देख लो, ये हमारी एक स्ट्रैटेजी है कि अगर ये अगर फिर से ब्रेक कर दे, ये वाला लो ब्रेक कर देना, तो फिर इसके पास कुछ नहीं बचता यहाँ तक, तो एटलीस्ट यहाँ तक तो कुछ नहीं बचेगा। जो मैं बोल रहा था सिक्सटीन थाउजेंड के नीचे ही आना है उसको फिर, क्योंकि सिक्सटी थाउजेंड तक कुछ नहीं है। और ये पहली बार हुआ है मंथली बेसिस पे इतना बड़ा फॉल आया, मतलब इतना बड़ा भी नहीं है, यहाँ पे तो तीन परसेंट ही है सर, चार परसेंट, बैंक निफ्टी में और ज़्यादा है, ठीक है। निफ्टी देख लेते हैं कहाँ तक हमारे एनालिसिस जा रही है। तो पहला एक चीज़ है कि वो एक फिफ्टीन थाउजेंड से, मेरे हिसाब से मैंने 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 जो एंटिसिपेट किया है, फिफ्टीन थाउजेंड से फोर्टीन थाउजेंड के रेंज में आके आके एक बार स्टेबलाइज होना चाहिए, अगर कंडीशंस, इकोनॉमिक कंडीशंस और कोविड कंडीशंस ठीक हैं तो। नहीं तो ये फिर यहाँ पे आके रुक सकता है। अगर ये भी नहीं हुआ तो हाई चांसेस है कि ये बहुत नीचे आ सकता है, लेकिन ऐसा बहुत रेयर होता है कि market और एक बार ऐसा नीचे आ जाए, वो रिपीट नहीं करता market. यही मैं फिफ्टीन थाउजेंड से फोर्टीन थाउजेंड का एक रेंज एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। Let's see, market को एक बार नीचे आना चाहिए। बैंक निफ्टी भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। उसके बाद चलते हैं जो मैं स्टॉक्स के बारे में बता रहा था, आपको समझाने की कोशिश कर रहा था। बैंक निफ्टी, हाँ बैंक निफ्टी देखें तो उतना ऊपर गया नहीं है कंपेयर टू निफ्टी, लेकिन ये भी, इसका भी सिमिलर पैटर्न है। सबसे बड़ा एट परसेंट का फॉल देख रहे हो, एट परसेंट, यहाँ फोर फोर परसेंट है, ये सबसे बड़ा एट परसेंट का फॉल है। और ये यहाँ से जब गिरेगा ना, बहुत अच्छा फॉल देगा और यहाँ पे आके रुकेगा थर्टी टू थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड क्या, थर्टी टू थाउजेंड से थर्टी थाउजेंड के रेंज में आके रुकेगा देखना, और ये बहुत ही बहुत ही अच्छा फॉल देगा। मैं मैं ज़्यादा बेरिश निफ्टी पे हूँ क्योंकि निफ्टी बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुका है, बहुत बहुत बुलिश लोग थे इस पर, तो बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुका है। अब जाके थोड़ा आ, अगर मैनेज कर पाए तो कर पाएगा। निफ्टी को, बैंक निफ्टी को थोड़ा होल्ड करना चाहिए, क्योंकि अगर ये गिरना शुरू किया ना तो फिर बहुत ज़्यादा, बहुत जल्दी से निफ्टी भी गिर जाएगा। और पॉइंट ये है ना कि ये बहुत ज़्यादा गिरता है, अगर आप देखो इसकी फॉल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, इसके ज़्यादा वॉलेटाइल फॉल्स होते हैं, और बहुत लोगों के ऑप्शंस में पैसे जाएंगे। ऑप्शंस अगर आप ट्रेड कर रहे हो बहुत ध्यान से करो, क्योंकि इस टाइम पे पैसे बहुत बहुत जा रहे हैं लोगों के ऑप्शंस में, ठीक है। अब हाँ, तो मैं क्या बोल रहा था, हाँ कोई भी एक बिजनेस ले, एयरलाइन बिजनेस ले लेते हैं, या तो हाँ एयरलाइन बिजनेस ले लेते हैं। एयरलाइन बिजनेस अगर आप, आप खुद जानते हो तो ऑलमोस्ट दो साल तक, दो साल क्या ऑलमोस्ट एक साल तक ऑपरेशनल नहीं थे, बीच बीच में बंद हो जाते थे और वैसा चल रहा था, ठीक है। और जब भी चालू हुए हैं कभी फिफ्टी परसेंट का ऑक्यूपेंसी, अब, अब तो ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से फुल चल रहे हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि ये बिज़नेस जो हुआ है ये इसको पुराने जो बिज़नेस था उससे ऊपर निकल चुका है? क्योंकि मैंने जो रेवेन्यू देखे वो नहीं हुए, ठीक है। सिमिलरली अगर आप मूवीज़ देखने जाते थे, पीवीआर ले लेते हैं, ठीक है, पीवीआर भी ऑलमोस्ट उसके पुराने हाई तक आ गया था, ठीक है, लेकिन बिजनेसेस नहीं चले उतने। और अगर आप देख रहे हो ना, ज़्यादा मार ऐसे ही चीज़ों पे पड़ी है।
अगर आप कंपेयर करके देखो ना, बड़े बड़े बिजनेस जो भी मतलब ये न्यूज़ है ना, वो वो किसको इम्पैक्ट किया है, इन्हीं सब बिजनेसेस पे किया है जो बिजनेसेस कोविड से अफेक्ट होंगे। फिर ये ऑप्टिमिज्म था लोगों का कि यहाँ से वो बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाएगा जाएगा, लेकिन जब बिजनेसेस शुरू होंगे और उस रेवेन्यू पे आएगा, लेकिन ये उस रेवेन्यू पे आया ही नहीं है अभी। एटलीस्ट इसको एक दो साल चाहिए अगर ये नॉर्मल हो जाए चीज़ें तो, ठीक है, स्टेबलाइज करने, क्योंकि ओटीटी पे इतना इतनी ज़्यादा चीज़ें आ गई ना, तो बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे चल रहा है, ठीक है। तो ये आई थिंक आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि क्या क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, कि market थोड़ा नीचे जाना चाहिए, market में अच्छा करेक्शन अभी आना चाहिए, ठीक है। अब market में करेक्शन आएगा तो क्या-क्या होगा ये भी बहुत इंटरेस्टिंग बात होगी, लेकिन स्टॉक्स होल्ड करना चाहिए नहीं होल्ड करना चाहिए, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्योंकि देखो मैंने मैक्सिमम मेरे मेरे पास कोई होल्डिंग्स अभी बची नहीं है, तो मैं वेट कर रहा हूँ कि market एक बार फिफ्टीन थाउजेंड फोर्टीन थाउजेंड के पास आए तो देन आई बाय, ठीक है। मे, मेरा पर्सनल ओपिनियन अगर आप लोगे तो। और, और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ कंसिडर कर रहा हूँ, अगर कोई आँख बंद करके आई पी ओज़ में पैसे लगा रहा है ना, मत करो, मत करो, क्योंकि अगर आपको पता ही नहीं आई पी ओज़ क्या होते हैं, क्योंकि कंपनी कैसे काम करती है, मत करो, वेट करो, मैं आपको वीडियोस बना के दूंगा, आराम से देखो, समझो, या तो बहुत ज़्यादा लोगों ने ऑलरेडी वीडियोस डाली हुई हैं, ठीक है, समझो आई पी ओज़ क्या हो, के बारे में समझो, के बारे में समझो, उसके बाद इन्वेस्ट करो। क्योंकि आप देख रहे हो पेटीएम जैसी बड़ी कंपनी के बैंड बच गई नीचे आते हैं, मतलब आई पी ओ में, इंडिया का आई थिंक नंबर वन था वो आई पी ओ के, आई पी ओ में, लेकिन उसके उससे ही उतना ही ख़राब भी था, ठीक है, प्राइस प्राइस के हिसाब से। तो यही है, अगर आप ध्यान दे रहे हो तो अपने पैसे अपने पैसे थोड़े बचा के रखो अभी, क्योंकि market नेगेटिव जाना चाहिए, ठीक है, बहुत टाइम से बहुत ऊपर चला गया, थोड़ा साइडवेज या नेगेटिव जाना चाहिए, अभी तो नेगेटिव ही है। तो ये वीडियो अगर आपको समझ आई हो, कुछ अच्छा लगा हो इसमें तो like कर दीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। अगर कुछ भी गलत लगा हो या कुछ भी समझ नहीं आया हो तो कमेंट कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं कुछ और अलग वीडियो में, धन्यवाद।